Hello friends, good evening. आज मैं ब्लॉग की शुरुआत करती हूँ इवनिंग में। तो कैसे हैं आप सब? मैं कृति आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे, अपना चैनल gullugugguofficial पे। तो गुड इवनिंग, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? और आज मैं ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ इवनिंग में, पहले भी मैंने बताया, और ये किचन से मैं शुरुआत कर रही हूँ। तो आप सब अगर मेरे रेगुलर व्यूअर्स होंगे तो आप सबको पता चल गया होगा कि मैं कुछ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो जी हाँ, आज मैं एक एकदम फेमस रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, वो भी अपना बिहार का। और जो भी बिहार के लोग होंगे उनको ये खाना बहुत ज़्यादा पसंद होगा। और जैसा आप सबने थंबनेल देख ही चुका है, टाइटल देख ही चुका है कि क्या है, सो आप सबको पता चल गया होगा कि क्या मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सो और मैं बोल रही थी कि बिहार के जो भी होंगे, मुझे नहीं लगता कि बिहार के कोई भी लोग जिनको ये रेसिपी ना आता हो और ना खाना पसंद हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। बिहार का फेमस लिट्टी चोखा मैं आज शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ। और इसे बाटी भी बोलते हैं, बट बिहार में तो लिट्टी ही बोला जाता है। बाटी शायद राजस्थान में बोला जाता है, यूपी में भी लोग बाटी ही बोलते हैं। मैं तो यूपी में रहती हूँ, बट यहाँ भी लोग बाटी ही बोलते हैं। हमारे बगल में जो है वो बाटी बोलती है भाभी, बट मैं तो लिट्टी ही बोलती हूँ। कभी कभी मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ कि बाटी क्या होता है, क्योंकि अपने यहाँ बिहार में तो इसे लिट्टी ही बोला जाता है। तो चलिए, मैं उसकी फुल रेसिपी आप सबके साथ शेयर नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि मैंने, आप सब देख रहे हैं कि मेरे नाक से जुकाम हो रखी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जुकाम है, सर्दी है, खांसी है। इस वजह से मैंने सोचा था पहले कि मैं कोई नहीं ब्लॉग शूट करूँगी, बट अभी थोड़ा सा मैं अच्छा फील कर रही हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि चलो मैं थोड़ा बहुत ही दिखा देती हूँ। तो आज हमारा ये डिनर का है, डिनर में बना रही हूँ मैं लिट्टी और चोखा। तो देखिए, मैंने अपने लिट्टी को ये इसमें फिल भर दिया है, तो उसे मैं बताती हूँ क्या मैंने भरा है। ये देखिए, ये सत्तू है, इतना बच गया है, और इसे मैं सुबह में गुल्लू को नाश्ता बना कर दे दूँगी। तो ये सत्तू है, प्योर चने की सत्तू है। और चने के सत्तू मैं कैसे बनाती हूँ तो आप सबको बता दूँ। चने की सत्तू ना, मैं जब भी मुझे ये चोखा खाना होता है ना, मैं मार्केट से भुना हुआ चना लाती हूँ और उसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेती हूँ, क्योंकि मार्केट में जो सत्तू मिलता है ना वो कभी लगता नहीं है कि चने का है। तो मैं इसीलिए चना लाकर ग्राइंड करना ज़्यादा अच्छा समझती हूँ। और मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप लोग भी चना लाकर ही इसे ग्राइंड कीजिए, वो एकदम प्योर होता है। तो वो चना मंगवा कर मैंने इसे पीस लिया है, और इसमें मैंने डाला है कटा एकदम एकदम बारीक कटा हुआ प्याज, लहसुन, हरा मिर्चा और हरा धनिया पत्ता। ये मैंने कटिंग वाले आइटम्स डाले हैं इसमें मसाले बनाने के लिए, ठीक है। और मसाले में मैंने डाला है इसमें जीरा और काली मिर्च, भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का थोड़ा सा पाउडर, क्योंकि बच्चों को खाना है, गुल्लू गुग्गू भी खाना पसंद करता है, तो मैंने बिल्कुल बस टेस्ट के लिए डाली हूँ, ऐसा नहीं कि तीखा होने के लिए डाली हूँ, बस टेस्ट के लिए डाली हूँ ताकि तीखा ना हो। तो आप सबके घर में जैसे भी बच्चे हों या बड़े हों, जैसे तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से आप भी डालिएगा, क्योंकि काली मिर्च ना बहुत ज़्यादा तीखा कर देता है कोई भी खाने को। और इसमें मैंने डाला है अजवाइन और मंगरेला और अजवाइन, काले और उजले वाले जो होते हैं ना, मंगरेला अजवाइन, मंगरेला को और क्या बोलते हैं उसे नहीं पता, अजवाइन को तो अजवाइन ही बोलते हैं, वो डाला है। और क्या डाला, और मैंने इसमें इसकी टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने एक स्पेशल चीज़ डाला, मैंने क्या हर कोई डालते होंगे वो अचार का मसाला, बट हमारे पास अचार नहीं था तो मैंने, मेरे पास मिक्स अचार मसाले नहीं थे तो मैंने मिक्स अचार डाला है। और साथ ही साथ मैंने इसमें ये टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। और मैंने, बहुत लोग ना सत्तू में पानी डालकर बनाते हैं, बट मैं कभी भी सत्तू में पानी नहीं डालती हूँ। सत्तू में जब पानी डलता है ना तो वो टेस्ट उतना मज़ा नहीं आता खाने में। तो मैं हमेशा अचार के मसाले और अचार का जो तेल होता है उसके साथ, और तेल सरसों तेल, प्योर सरसों तेल मैं यूज करती हूँ, वो उसके साथ मैंने इसे मिक्स कर दिया। तो ये था आप सबको ये लिट्टी के सत्तू का रेसिपी, मैंने बताया क्या क्या मैंने इसमें डाला और क्या क्या किया। और ये देखिए हमारा ये लिट्टी भर चुका है। ये लिट्टी, इसका आटा गूंदने के लिए मैंने आटे में थोड़ी सी नमक, बस हल्की सी नमक और थोड़ी सी तेल डाली हूँ ताकि लिट्टी ना वो सॉफ्ट हो, एक वो हो जाता है, कैसे होता है, चिम्मड़ हो जाता है, चिम्मड़ मतलब चिमड़ा हो जाता है, जो खींचने से ना बहुत टेस्ट अच्छा नहीं लगता। और ये सॉफ्ट होता है और अच्छा होता है। गुग्गू रो रहा है ना, इसलिए मैं बार बार गेट बंद कर रही हूँ ताकि आप सबको मेरी आवाज़ अच्छे से मिले। तो आटे में मैंने नमक और तेल डाल के मैंने अच्छे से आटे को गूंद लिया है। बहुत टाइम लगता है ऐसे आटा गूंदने में, और मैंने इसे सबको भर लिया है। और ये देखिए हमारा लिट्टी का पैन है, अप्पम पैन, अप्पम बनाने वाला ये पैन है, बट मैंने इस पर आज तक अप्पम नहीं बनाया है। मैं इसे हमेशा लिट्टी बनाने में ही यूज करती हूँ। तो मैं इससे लिट्टी बनाती हूँ और मैं इसमें लिट्टी बनाऊंगी, पतिदेव जी उसे सेक लेंगे क्योंकि गुग्गू रो रहा है। मैं चलती हूँ गुग्गू के पास। तो हमारा ये आज का ये डिनर है और आज का ये आप सबका रेसिपी था। तो कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा सो, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आप सबको लिट्टी चोखा पसंद है या नहीं। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। और मेरे छोटे भाई, छोटा जो मतलब मेरे से बड़ा है बट छोटे वाला जो भाई है, उसे तो पूछिए मत, उसे तो इतनी ज़्यादा पसंद है ना, बहुत ही ज़्यादा पसंद। उसे अगर हर एक दिन गैप करके मिले ना अल्टरनेट में, तो वही वो खाए, इतनी पसंद है उसको। और उसे तो अब मतलब टेस्ट भी पता चलने लगा है कैसे, मतलब अच्छा नहीं है, ख़राब नहीं है, इस टाइप का एकदम वो हो गया है, एडिक्ट हो गया है इसका सत्तू। और उसकी वो है सत्तू नहीं खाता है, बट चोखा और वो लिट्टी खा लेता है। सत्तू बस थोड़ी थोड़ी उसके भरा हुआ चाहिए। और वैसा ही गुल्लू है हमारे यहाँ, गुल्लू भी सत्तू भरा हुआ नहीं खाता है। तो चलिए आज का ये छोटा सा हमारा ये ब्लॉग था। मैंने लिट्टी चोखा बनाया, बनाऊंगी तो फिर मैं दिखाऊंगी। तो चलिए अभी के लिए मैं रखती हूँ, गुग्गू के पास चलती हूँ, देखती हूँ गुग्गू क्यों रो रहा है। सो इससे पहले मैं इस पैन को थोड़ा साफ कर लेती हूँ। तो चलिए मिलते हैं फिर से आप सबके साथ। लिट्टी चोखा बनता है उस टाइम, लिट्टी जब बनता है तब। और हाँ फ्रेंड्स, मैंने चोखा तो बताया ही नहीं, चोखा मैंने सुबह में ही बनाया था इसलिए मैं बता ही नहीं। ये देखिए ये चोखा है, मैंने अभी इसे गर्म किया है, मैंने शाम में ही बना लिया था, मैंने इसे अभी गर्म कर दिया है। और चोखे में है आलू, बैगन, टमाटर। टमाटर आप अपने हिसाब के अकॉर्डिंग डालिए, मुझे ज़्यादा टमाटर वाला ज़्यादा अच्छा चोखा लगता है, खट्टी खट्टी। वो सबको मैंने बॉयल कर लिया, मैंने भून के नहीं बनाया है, बॉयल कर लिया है पानी में, थोड़ी सी बस पानी डाल के कुकर में डाल देती हूँ, 4-5 सीटी लगा देती हूँ, बॉयल हो जाता है। और उसके बाद उसको मैस लेती हूँ अच्छे से मैसर से। आपके पास मैसर हो तो मैसर से मैस लीजिए, नहीं तो हाथ से भी मैस लीजिए थोड़ी ठंडी होने के बाद। मेरे पास मैसर नहीं है, मैं हाथ से ही मैसती हूँ, चोखा बन जाता है। और उसके बाद उसमें मैंने डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, सरसों तेल, और उसमें भी कट करके मैंने डाला है लहसुन, हरा मिर्चा और धनिया पत्ता। मैं अदरक यूज नहीं करती हूँ ज़्यादा, बस अदरक मैं पेस्ट बनाती हूँ अदरक का। बाकी मुझे ऐसे अदरक जब मुँह दांत में पड़ता है ना, वो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद है अदरक का टेस्ट वैसा, तो मैं अदरक को हमेशा अवॉइड करती हूँ ऐसे कट करके डालने के लिए। पीसा हुआ अदरक मैं खाती हूँ, ऐसे नहीं खाती, मुझे पसंद ही नहीं है। और मैंने और उसमें कुछ भी नहीं डाला है। उसको थोड़ा गीला करने के लिए मैंने शाम में जब बनाया था ना, तो उसमें मैंने पानी नहीं डाला था। अभी उसमें पानी डाल के मैंने थोड़ा गीला किया है, क्योंकि सूखा हुआ चोखा उतना टेस्टी नहीं लगता है लिट्टी के साथ, थोड़ा गीला चोखा अच्छा लगता है। तो ये देखिए मैंने इसमें थोड़ी सी पानी डाल दिया है, थोड़ा सा मतलब गीला बना लिया है इसे। ये देखिए ये ऐसा है, और इसमें टमाटर भी दिख रही है मुझे, ये देखिए टमाटर भी दिख रही है। मुझे ऐसा ही चोखा पसंद है लिट्टी के साथ। तो चलिए अब मैं इसे थोड़ा काम कर लेती हूँ, फिर मिलते हैं लिट्टी जब बन जाएगी तो। तब तक के लिए बाय आप सभी को। हे फ्रेंड्स, तो ये देखिए हमारा 3 लिट्टी बन चुका है और मैं दिखाती हूँ आप सभी को। अभी गर्म है थोड़ा, अभी निकाले हूँ। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, रेड रेड। तो एकदम ऐसे रेड होके जब तल जाए ना तब इसे निकालना चाहिए। और लोगों को आग पे बना हुआ लिट्टी पसंद आता है, बट मुझे नहीं पसंद आता। मुझे ऐसे तला हुआ वाला ही लिट्टी, इसमें जो सिकता है ना वो वाला ही लिट्टी पसंद आता है, वो वाला मुझे नहीं पसंद आता। और वो इसलिए नहीं पसंद आता ना क्योंकि क्या होता है ना, आग पे बनाओ तो सौंधा तो होता है, लेकिन वो ना जैसे काला काला उसमें मिट्टी लग जाती है और किनकिन हो जाता है, मतलब उसमें मिट्टी वाला जब लग जाता है ना तो किनकिनाहट आ जाती है, वो इसलिए मुझे नहीं पसंद है। मुझे ये स्टैंड वाला लिट्टी ज़्यादा पसंद है। तो ये देखिए, और एक और बात मैं आप सबको बता दूं, मैं बहुत दिनों बाद बना रही हूँ इसलिए मेरे से प्रॉब्लम हो गई। जो ज़्यादा बड़ा हो गया है ना वो पक नहीं पा रहा है अच्छे से, इसलिए देखिए इधर उधर जल भी जा रहा है और ये पक नहीं पा रहा है। मुझे थोड़ा संभल कर पकाना होगा, इसलिए मैंने अपने फ्लेम को एकदम लो कर दिया है, नहीं तो मीडियम फ्लेम पे बन सकता है, बट ये बड़ा बड़ा हो गया है ना, इस वजह से मैंने इसे लो कर दिया है ताकि जले ना। फिर भी ये जल रहा है। और ये पतिदेव जी बना रहे थे पर उनसे नहीं बना, तो उन्होंने बोला कि जाकर देखने, आकर मुझे देखने को, तो मैं आ गई हूँ अब अपना लिट्टी बनाने। तो ये देखिए फाइनली ऐसा लिट्टी निकलना चाहिए, ये ना काला है ना कच्चा है कहीं से, ना जला है ना मतलब अधकच्चा है। ये देखिए ये थोड़ा थोड़ा लग गया है, काला हो गया है, जला हुआ। मुझे ऐसा भी नहीं पसंद है, मुझे बिल्कुल ऐसा लिट्टी पसंद आता है जो एकदम रेड हो बस। तो अप्पम आप सबके पास अगर अप्पम हो तो आप सब भी लो फ्लेम पे ऐसे बनाइए और छोटा छोटा लिट्टी मतलब बनाइए। जब भरिए ना तो छोटा छोटा भरिए, जैसे ही बड़ा भर जाता है ना तो वो पकने में प्रॉब्लम होती है, जो आज मेरे साथ हो रही है। मैंने बहुत दिनों से लिट्टी नहीं बनाया है, बहुत ही दिनों से नहीं बनाया है, मुझे याद ही नहीं है कि लास्ट टाइम मैंने कब बनाया है। सो ये लिट्टी अप्पम वाला मेरे पास था भी नहीं, टिया के घर गया हुआ था। तो आज मैंने जैसे किचन में आई, मुझे लगा लिट्टी बनाते हैं, तो जब मैं किचन में देखी तो ये था ही नहीं। मैंने उनको कॉल करके मांगा, ये आया है। तो मैं बस ये बोल रही थी कि आप लोग भी छोटा छोटा ऐसा छोटा छोटा लिट्टी को भरिए और बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है ये खाने में। बाकी मैं बनाती हूँ क्योंकि आप सब देख रहे हैं ना जल रहा है, वो अच्छे से बन नहीं पा रहा है। मैं बनाती हूँ, खाने टाइम अब मिलती हूँ आप सभी से। और खाने का भी टाइम होता जा रहा है, 8:30 हो चुका है, 8:30 से ज़्यादा हो चुका है। अभी हमारा दूध भी नहीं आया है तो 8:30 में आ जाता है। तो चलिए 9 बजे तक हमारा ये सब बन जाएगा लिट्टी, हम लोग खा लेंगे। डिनर आज हमारा 9 बजे हो जाएगा, नहीं तो बहुत लेट होता है डिनर करने में। ठंड का मौसम है तो जल्दी खाओ जल्दी सो जाओ, ब्लैंकेट से तो निकलने का मन ही नहीं करता है, बट भाई काम करना है तब तो निकलना ही पड़ेगा।
तो चलिए मैं मिलती हूँ खाते टाइम में आप सभी के साथ। हे फ्रेंड्स, तो फाइनली हमारा सारा लिट्टी बन चुका है। ये देखिए उधर दूध उबल रहा है और ये पूरा बन चुका है। अब चलते हैं हम लोग इसे खाने। ये देखिए ये कितना अच्छा बना है ना, एकदम रेड रेड, बिल्कुल भी ब्लैक नहीं हुआ है। अब इसमें हम भर भर के घी डालेंगे पहले, उसके बाद। हे फ्रेंड्स, तो ये देखिए ये है एकदम प्योर घी, घर का बना हुआ। अभी मैंने 2-3 दिन पहले ही ये घी बनाया है, आप सबने shorts देखा होगा। एकदम प्योर घी है ये। तो इसे डाल देते हैं। उसके बाद अब हम लोग खाएंगे इसे। और ये देखिए मैंने बहुत सारा घी डाला, 2-3 चम्मच डाला है। तो ये एकदम प्योर घी है घर का, जो दूध आता है ना उससे मैं बनाती हूँ। और अगर आप सबको घी बनाने की रेसिपी चाहिए तो मैं कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रेसिपी अलग से शेयर करूँगी। आज तक मैंने कभी घी बनाने का रेसिपी बना किया ही नहीं है, बनाया ही नहीं है। तो ये देखिए ये हमारा लिट्टी है जो घी में डुबा हुआ है। ये देखिए ये हमारा लिट्टी है। आहा, एकदम घी का सोंधा सोंधा महक रहा है। तो देखिए मैंने इसे कर दिया। आप अपना खाना निकालते हैं और ले चलते हैं रूम में पतिदेव जी के पास, ठीक है। हे फ्रेंड्स, तो ये देखिए हमारा आज का डिनर रेडी है, एकदम लिट्टी और चोखा। और मैंने एक ही प्लेट में निकाल लिया है, मैं अपना, गुल्लू का और पतिदेव जी का। कहते हैं एक साथ खाने से प्यार बढ़ता है, तो चलते हैं थोड़ी प्यार बढ़ा लेते हैं। और चलिए, तो चलिए अब मैं इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ और मिलती हूँ नए ब्लॉग के साथ। कैसा होगा क्या होगा जो पता नहीं मुझे, तो मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ। तो गुड नाइट, टेक केयर। और मैंने बोला था 9 बजे तक बन जाएगा, बट 10 9:30 बज चुका है। वो देखिए 9:30 बज चुका है, क्योंकि बड़ी बड़ी लिट्टी थी ना वो पक नहीं रही थी, तो मुझे बड़ी बड़ी लिट्टी को छोटा सेव करना पड़ा, उसके बाद बनाना पड़ा, इसलिए टाइम लग गया थोड़ा। तो चलिए मैं इस ब्लॉग से अलविदा लेती हूँ। Bye, good night, take care.